प्री बोर्ड की तैयारी अब और भी आसान। जी हाँ, यूपी बोर्ड माध्यमिक शिक्षा परिषद प्रयागराज द्वारा मॉडल पेपर अपलोड कर दिए गए हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखोगे और जो भी डाउट होंगे आप लोग जरूर पूछोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हाई स्कूल मॉडल पेपर 2021-22। अगर आप लोग 2022 की परीक्षा में सम्मिलित हो रहे हैं तो ये पेपर आप लोगों के लिए ही बनाया गया है। मैथमेटिक्स क्लास टेंथ, समय आपको पता ही होगा, तीन घंटा पंद्रह मिनट दिए जाते हैं। पंद्रह मिनट आपको पेपर पढ़ने के लिए होता है। कुछ इंस्ट्रक्शन है उसको अच्छे से देख लेते हैं और समझ लेते हैं। तो नोट है, first fifteen minutes time has been allotted for the examinees to read this question paper. ठीक है, क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा होता है इस वजह से पंद्रह मिनट दिए जाते हैं। इंस्ट्रक्शन एक एक करके समझ लेते हैं। There are seven questions in this question paper. सात क्वेश्चन की सीरीज होती है। ऑल क्वेश्चंस वेरी कंपलसरी होते हैं, सारे क्वेश्चंस को करना लगभग सभी अनिवार्य है। In the beginning of the each question it has been mention how many parts of it are to be attempted. और हर एक प्रत्येक क्वेश्चन की जो सीरीज स्टार्ट होती है उसमें बताया जा चुका कितने क्वेश्चन उसमें से करने होते हैं। Marks allotted to each question are mentioned against, और जो नंबर हैं उसके सामने आपको मिल जाएँगे। किसके सामने? क्वेश्चन के सामने ही आपको मार्क्स दिखाई दे जाएँगे। Start from the first question and go up to the last question. जी हाँ, बोर्ड के जो एक मूल्यांकन समिति बनाई जाती है उसमें कहा जाता है कि अगर आप लोगों को प्रश्न आ रहा है उसे ही आप लोग शुरुआत से ही करते चले चले आएँ और अंत तक करें। बाद में किसी प्रश्न का उत्तर लास्ट में मत लिखा कीजिए। कभी-कभी होता क्या है, स्टूडेंट्स कुछ नकल की सामग्री ले आते हैं, उनको आखिरी में करना पड़ता है वो प्रश्न के उत्तर। तो इसको रोकने का प्रयास किया जा रहा है। इसी तरह से आप लोग प्रयास कीजिए, जो भी प्रश्न आप लोगों को आते हैं वो पहले लिखा कीजिए। उसके बाद start from the first question and go to the last question. Do not waste your time over a question which can not solve. कोई सवाल अगर आप लोग हल नहीं कर पा रहे हैं तो उस पर समय बिल्कुल भी व्यर्थ मत कीजिए, खासकर मैथ के पेपर में। जी हाँ, जो आता है उसको करते चलिए। If you need place for rough work, अगर आपको रफ कार्य की आवश्यकता है, कहीं पर रफ कार्य करना है, do it on the left page of your answer book. अपने उत्तर पुस्तिका, पुस्तिका के बाईं तरफ आप लोग रफ पेज बना सकते हैं। ठीक है, and cross the page, do not write the solution on that page. ठीक है, अगर आप लोग रफ पेज बना चुके हैं तो उसको लास्ट में क्रॉस करना बिल्कुल मत भूलें, क्रॉस जरूर कर दें, जिसमें बोर्ड वाले मूल्यांकन करते समय समझ जाएँ कि वो रफ पेज है, उसको वो लोग मूल्यांकित ना करें। अगला है write the solutions on the page of both side of answer book. Answer book के दोनों तरफ से आप लोग सोल्यूशन लिख सकते हैं। Write the steps of the solution of all questions except question number one. ठीक है, write the steps of solution का मतलब ये होता है कि क्वेश्चन नंबर वन को छोड़ के, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को छोड़ के आप लोग स्टेप्स को भले ना शो कराओ तब भी चलेगा। ठीक है, क्योंकि पहला जो क्वेश्चन होता है वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के रूप में आप लोगों से पूछा जाता है। अगला, do not rub off the arcs and the lines constructed in the question of the construction. Construction करते समय ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल भी जो आर्क आप लोगों ने चाप बनाए थे, आर्क बनाए थे, उसको इरेज करने का बिल्कुल कोशिश बिल्कुल मत कीजिए। ध्यान रखिएगा, थोड़ा इरेज करते समय थोड़ा सा अनिवार्यता जरूरी है, पेज गंदा बिल्कुल ना हो। Write the steps of the construction, अगर पूछा जाए तो कंस्ट्रक्शन के स्टेप्स जरूर लिखें। आखिरी है draw the figure in the solutions of a question wherever necessary, जहां आवश्यक हो वहां पर डायग्राम जरूर बनाएं। Otherwise in the Absence of the solution will be treated as complete and wrong. अगर डायग्राम पूछा गया तो डायग्राम मस्ट है बनाना, क्योंकि बिना डायग्राम के क्वेश्चन अगर आप लोग बना के आओगे कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड, अगर कोई भी डायग्राम पूछा गया, ट्राइंगल हो गया, चाहे रेक्टेंगल हो गया, कुछ भी हो गया, बनाना अनिवार्य है, मार्क्स नहीं दिए जाएंगे अगर बनाया नहीं होगा। डू ऑल पार्ट्स, पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। Four alternatives of the question of each paper are given out of which only one is correct. ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, आपके सामने तीन, चार ऑप्शन दिखाए गए होंगे, उनमें से कोई एक सही होगा, pick out the correct option. ठीक है, सही ऑप्शन का चुनाव कीजिए और अपनी कॉपी में लिखना है आपको। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, which one is the pair of co prime numbers. आप लोगों ने बचपन से रियल नंबर्स की सीरीज पढ़ी होगी, उम्मीद करता हूँ इवन ऑड नंबर के साथ साथ आप लोगों ने को प्राइम नंबर, प्राइम नंबर ये सब कुछ पढ़ रखे होंगे। तो पहला क्वेश्चन तो बहुत ही ईजी आ गया, को प्राइम नंबर्स की सीरीज क्या है, पेयर ऑफ को प्राइम। पहला है फोर्टीन थर्टी फाइव, सेकंड है एटीन ट्वेंटी फाइव, थर्ड है thirty one ninety three and the last one is thirty two sixty two. तो आपको उम्मीद क्या लगती है इस क्वेश्चन को आप लोग कर पाओगे? बोर्ड में बिल्कुल ईजीएस्ट क्वेश्चन रखे जाते हैं, बस आपकी तैयारी कितनी होती है इसी को देखते हुए आप लोग नंबर अच्छे से प्राप्त कर सकें। तैयारी कीजिए, मैथ की है, मैथ का पेपर है, अच्छे से तैयारी कीजिए। अगला question, product of roots of quadratic equation three x square minus four x equal to zero क्या होगा? इसका क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो रूट है, रूट बताना है आप लोगों को, पहला जीरो होगा, फोर अपॉन थ्री होगा, थर्ड है minus four upon three and the last one is three upon four. क्या होगा इसका सही आंसर? अटेम्प्ट कीजिए इस क्वेश्चन को भी, ध्यान रखिएगा। अगर आप लोगों को रफ पेज की आवश्यकता है तो लेफ्ट साइड पे आप लोग रफ पेज बना सकते हैं, किसी भी पेजेस के लेफ्ट साइड में आप लोगों को रफ पेज की अनिवार्यता दी गई है, अगर आप लोग बनाना चाहें तो रफ पेज बना सकते हैं। अगला question, question number first का सी है, properties of similar triangles are, जो प्रॉपर्टीज होती है किसी भी सिमिलर ट्राइंगल्स की क्या होती है? पहला है its corresponding sides are proportional होती है, या फिर its corresponding angles are equal होते हैं, या फिर दोनों ही ऑप्शन बिल्कुल सही है, या इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। ध्यान रखिएगा, नन ऑफ these वाला क्वेश्चन तो मैं बिल्कुल प्रेफर नहीं करता हूँ बोर्ड के एग्जामिनेशन में। उम्मीद है तीनों में से कोई एक ऑप्शन ही सही होगा, आप लोगों को आता होगा तो अच्छी बात है, नहीं आता है कोई कोई समस्या है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का डी देख लेते हैं, the value of cos sixty degree, cos thirty degree minus sine sixty degree और साइन थर्टी डिग्री। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पता हो कॉस थीटा माइनस नाइन्टी, ऐसा कुछ आप लोगों ने पढ़ा रखा होगा। सिमिलर बेसिक्स आप लोगों ने डेरिवेशंस के साथ साथ न्यूमेरिकल्स के जितने भी जो आप लोगों ने फार्मूलाज याद किए थे वो सारे फार्मूलाज याद होंगे ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है मल्टीपल चॉइस का। पहला ऑप्शन है जीरो, उसके बाद सेकंड ऑप्शन है root three by two and the last third option is one by two and the last is one. तो क्या लगता है value of cos sixty degree, cos thirty degree minus sine sixty degree, sine thirty degree क्या होगी? तो सॉल्व कीजिए, आंसर आराम से निकल आएगा, बहुत ईजी क्वेश्चन है। Which one is not a central tendency, इनमें से कौन सी सेंट्रल टेंडेंसी के अंतर्गत नहीं आता? तो सेंट्रल टेंडेंसी आप लोगों ने स्टैट्स वगैरह पढ़ा रखा होगा, स्टैटिस्टिक्स का ही क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। शुरुआत के जैसे आप लोग स्टार्ट करोगे पे, इस चैप्टर को पढ़ना, शुरुआत में ही सेंट्रल टेंडेंसी वाला पार्ट आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ मीन मीडियन मोड आप लोगों ने पढ़ा रखा होगा। स्टैंडर्ड तीन चार ऑप्शन है, चार में से कौन सा नहीं है सेंट्रल टेंडेंसी के अंतर्गत नहीं आता है। उम्मीद है आपको उत्तर आ गया होगा। The coordinate of the two points are minus eight zero and zero minus eight and the coordinate of the mid point of the line segment joining these points will be कितना होगा, माइनस फोर जीरो होगा, जीरो माइनस फोर होगा, minus four comma minus four होगा या last one four minus four होगा। उम्मीद है आप लोग कर लोगे। Attempt all question, all parts questions. Question number two A part देख ले, find the discriminant and nature of the roots of the quadratic equation 2x square minus 4x plus 3 equal to 0। अगर आता है तो अच्छी बात है, एक नंबर का आपको उत्तर मिल जाएगा ये अगर आप लोग सही निकालते हैं। If if 15 cot A equal to 8 then find out the value of sine A and sec A. तो अगर आपने निकाल लिया 15 कॉट ए बराबर 8 तो आप लोग आसानी से निकाल लोगे साइन ए की value and sine A sec A की value. Question number C, if the area of two similar triangle, ध्यान रखिएगा क्वेश्चन समझना जरूरी होता है क्योंकि अगर आप लोग मैथ्स कर रहे हैं तो क्वेश्चन आपको समझ में आना चाहिए। अगर if the area of two similar triangles, ठीक है, दो सिमिलर ट्राइंगल्स हैं, are 121 square centimetre and 289 square centimetre respectively, then find the ratio between the corresponding side. और आपको रेशियो निकालना है सिर्फ करस्पॉन्डिंग साइड्स का, एक मार्क्स का है, बहुत ही छोटे छोटा सा क्वेश्चन पूछा गया आप लोगों से। डी क्वेश्चन इसी का ही, in a certain distribution mean and mode are 16 and 13 respectively, find the medium of the distribution. आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ मीडियम बताना है डिस्ट्रीब्यूशन का, तो क्या होगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आंसर आता होगा इसका। अटेम्प्ट ऑल पार्ट्स। अब बात करते हैं, थोड़ा सा बढ़ गया है क्वेश्चन का, समझाने का तरीका भी बढ़ गया है, आप लोगों को मार्क्स भी बड़े ज़्यादा मिलेंगे। पहला proof that root three is irrational number, आपको बताना है रूट थ्री एक तरह का इरेशनल नंबर है, सॉल्व करके बताना है इसको। क्वेश्चन नंबर थ्री का भी है, find the value of a for which pair of linear equation a x plus two y equal to two, दूसरी है यहाँ पर eight x plus a y equal to four have an infinite numbers of the solutions. आप लोगों को सॉल्व कर देना, वैल्यू निकाल लेनी ए की क्या होगी, और टू मार्क्स आप लोगों को दे दी जाएंगे। If the given figure, C देख लेते हैं, फिगर यहाँ पर दिया गया होगा, चलिए देख लेते हैं उसको भी। In the given figure P S upon S Q is equal to है P T upon T R and angle P S T equal to angle P R Q. ठीक है, समझ में आ गया। कुछ आप लोग डायग्राम भी देख सकते हैं, सिंपल वे में बताया गया, सिर्फ आपको प्रूफ कर देना, प्रूफ करना है the triangle P Q R is an isosceles triangle. ठीक है, समझ में आ गया, बिल्कुल ईजीएस है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को दो मार्क्स मिल जाएंगे। D question, the radii of circular ends of the frustum forty centimetre high cone are 38 centimetre and 8 centimetre, find the slant height of the frustum. ठीक है, तो उम्मीद है ये भी आप लोग कर लोगे, दो मार्क्स का ये क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं, अटेम्प्ट ऑल पार्ट्स, फिर से सारे क्वेश्चन करने अनिवार्य है। Use Euclid algorithm to find the HCF, पहले चैप्टर से रिलेटेड आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, एचसीएफ से रिलेटेड ही है। यूज यूक्लिड मेथड आप लोगों ने पढ़ रखा होगा एल्गोरिथम का। फाइंड करना है एचसीएफ 272 एंड 1032, 1032 और साइड में दिया है 272। तो उम्मीद है टू मार्क्स आप लोग पा जाओगे आसानी से। बी क्वेश्चन है, D is a point, एक पॉइंट है D, D is a point on the side B C, B C का एक पॉइंट है डी, किसी भी, अ, किसी ट्राइंगल का, ठीक है, ऑफ अ ट्राइंगल जिसका यहाँ पर दे दिया गया है triangle A B C such that angle A D C बराबर है बिल्कुल एंगल बी ए सी के। शो that करना है आप लोगों को C A square C B into C D, ठीक है, इस तरह से शो कर देना आप लोगों को। सी है ड्रॉ लाइन सेगमेंट, एक लाइन सेगमेंट को ड्रॉ कीजिए 5 सेंटीमीटर के, डिवाइड कीजिए in the ratio of two ratio three, इसी, इसी सेगमेंट को डिवाइड करना है तो टू रेशियो थ्री में, ठीक है। मेजर करिए the length of the both the part, और पार्ट्स को, दोनों पार्ट्स को आप लोग मेजर कर देना है। डी क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री से देख लेते हैं। If cot theta equal to seven upon eight then find the value of, find value करनी है इसी से। देखिए कॉट थीटा दे रखा है सेवन अपॉन एट, इसी से ही आप लोगों को वैल्यू फाइंड करनी है। वन प्लस साइन थीटा एक ब्रैकेट में, वन माइनस साइन थीटा दूसरे ब्रैकेट में, upon one plus cos theta एक ब्रैकेट में, सेकंड ब्रैकेट में वन माइनस कॉस थीटा। उम्मीद है बहुत ही ईजीएस्ट क्वेश्चन है, इसको सॉल्व आसानी से कर लोगे आप लोग। अगला क्वेश्चन नंबर 5 देख लें, अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, फिर से सभी क्वेश्चन अनिवार्य हैं, कोई भी ऑप्शन मिला नहीं है। If the sum of squares, ठीक है, if the sum of the squares of two consecutive positive integers दिया है 365, फाइंड द इंटीजर्स, ठीक है, the sum of the squares of two consecutive positive integers, देखिए दो पॉजिटिव इंटीजर्स की जो वैल्यू निकल के आई 365। अब आप लोगों को प्राप्त करना है क्या चीज, इंटीजर्स बताने हैं कौन कौन से थे। सेकंड देख लेते हैं बी वाला, in which ratio does the point minus four six divide the line segment joining the points A minus six ten and B three minus eight. तो उम्मीद है कर लोगे आप लोग। सी चलते हैं, देखते हैं सी कैसा है। A metallic sphere of radius 4.2 centimetre is melted, मतलब गलाया जाता है मेटालिक स्फीयर को जिसकी रेडियस दे दी गई है 4.2 सेंटीमीटर की, ठीक है, इसे गला देते हैं। रिकास्ट इनटू the shape, और इसको दूसरे शेप में बनाते हैं सिलेंडर शेप में, ऑफ रेडियस है 6 centimetre, find the height of the cylinder. Cylinder की हाइट क्या होगी, देखिए 4.2 सेंटीमीटर मेटेलिक था जिसको गला दिया गया, उसके बाद शेप ऑफ सिलेंडर का बना दिया जिसकी रेडियस दे दी गई 6 सेंटीमीटर। आप लोगों को सिर्फ उस, अ, सिलेंडर की हाइट को बता देना है। उम्मीद है 3 मार्क्स आप लोगों को आसानी से मिल जाएंगे, क्वेश्चन बहुत ही ईजी है। डी देख लें, the following table shows the literacy rate in the percentage of 35 cities. देखिए 35 सिटीज की यहाँ लिटरेसी रेट दे दी है, उम्मीद है आप लोगों को आंसर आता होगा। 35 स्टेट्स चाहे तो आप लोग जोड़ना चाहें तो नीचे जोड़ सकते हैं, नंबर ऑफ सिटीज यहाँ पर 35 ही निकल के आएगा, 3 plus ten plus eleven plus eight plus three, ये 35 ही निकल के आएगा। यहाँ पर आप लोगों को लिटरेसी रेट दे दिया गया है, सबसे ऊपर का मैं समझा देता हूँ। लिटरेसी रेट परसेंटेज में 45 टू 55 है फर्स्ट सीरीज में, जिसमें नंबर ऑफ सिटीज 3 है। उसके बाद 10 सिटीज की लिटरेसी रेट 55 टू 65 के अंतर्गत आता है, जबकि 11 सिटीज का जो लिटरेसी रेट है वो 65 टू 75 के अंतर्गत आता है, और 8 सिटीज़ जिसका 75 टू 85 पहुंच जाता है, और जबकि लास्ट में 3 सिटीज़ ऐसी निकलती हैं जिसका जो लिटरेसी रेट होता है वो 85 से लेकर 95 तक चला जाता है। ये आप लोगों को find the mean literacy rate, देखिए इन्हीं में से आप लोगों को फाइंड करना है मीन लिटरेसी रेट को, ठीक है। उम्मीद है आप लोग कर लोगे, बहुत ही ईजी है।
थ्री मार्क्स आप लोगों को मिल जाएंगे। Question number six, attempt all parts, फिर से अगेन अटेम्प्ट करने हैं सभी पार्ट्स को। The difference between squares of two numbers is, देखिए the difference between squares of two numbers is 180। The square of the smallest number, sorry the square of smaller number is 8 time the larger number, ठीक है, 8 time the larger number. Find the two number, दोनों नंबर निकाल लीजिए, उम्मीद है समझ में आ गया। फिर से एक बार देख लेते हैं क्वेश्चन इसको। The difference between squares of two numbers is 180, difference निकल के आ गया 180। The squares of the smaller number is 8 times of the larger number, ठीक है, 8 टाइम्स आप लोगों को मल्टीप्लाई कर देना, नंबर मिल जाएगा। फाइंड द टू नंबर्स क्या थे। बी क्वेश्चन सिंपल वे में यहाँ पर डायग्रामेटिक है, थोड़ा सा देख लेते हैं। In the given figure A B C D, आप लोगों को फिगर दिख रहा होगा। स्क्वायर ऑफ साइड 14 सेंटीमीटर बिल्कुल दिख रहा होगा। Find out the area of the shaded region, यहाँ पर शेडेड रीजन देखिए ब्लू कलर का जो शेडेड रीजन है इसका आप लोगों को एरिया फाइंड करना है। उम्मीद करता हूँ आप लोग इसको सॉल्व कर लोगे। 4 मार्क्स का क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन भी बोर्ड में पूछे गए हैं और इस तरह के क्वेश्चन भी आप लोग सॉल्व जरूर कीजिए। अगला देखते हैं, Construct a tangent of a circle of radius of 4 centimeter from a point on the concentric circle of radius 6 centimeter and measure its length. आप लोगों को लेंथ निकालनी है, कंस्ट्रक्ट करना है एक टेंजेंट ऑफ ए सर्कल जिसका रेडियस दिया है 4 सेंटीमीटर फ्रॉम ए पॉइंट से लेकर on the concreted circles of the radius जिसका रेडियस दिया है 6 सेंटीमीटर और इसकी मेजर करना है इट्स लेंथ, इसकी लेंथ को मेजर भी करना है आप लोगों को। 4 मार्क्स अगेन। डी क्वेश्चन देख लेते हैं। अ सर्वे, एक सर्वे वॉज कंडक्टेड कराया जाता है, एक सर्वे होता है जिसकी में पता चलता है कि the heights of 51 girls of class 10th in a school, the following data has been obtained, और कुछ डेटाज मिलते हैं उसको देख लेते हैं कौन कौन से डाटा हम लोगों ने यहाँ पर देखे हैं। आप लोगों को क्या निकालना है, फाइंड द मीडियन हाइट निकालना है, हाइट दे दिया गया है ऊपर और नंबर ऑफ गर्ल्स दे दिए गए। टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स आप लोगों को ऊपर मिल ही गए होंगे, कितने थे, 51 गर्ल्स हैं। आप लोग चाहे जोड़ना चाहें तो जोड़ भी सकते हैं। तो यहाँ पर 51 गर्ल्स का डेटा है, देख लेते हैं क्या चीज़ कही गई। हाइट, अच्छा ठीक है, क्लास टेंथ की हाइट दे दी गई है, तो परेशान होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। लेस देन 150 जिनकी हाइट थी वो 4 गर्ल्स निकल के आई। उसी तरह से 145 गर्ल्स ऐसी थी जो 11 थी, मतलब जिनकी हाइट 145 सेंटीमीटर के अप्रॉक्सीमेटली वो 11 थी। उसी तरह से 150 जो हाइट की गर्ल्स थी वो 29 थी। लेस देन 155 40 गर्ल्स थी और लेस, सॉरी लेस देन 160 46 थी और लेस देन 165 गर्ल्स की जो संख्या थी वो 51 थी। तो फाइंड द मीडियन हाइट, पूरा क्वेश्चन अच्छे से अटेम्प्ट कीजिएगा, जोड़ घटाना गुणा भाग जो भी आपको करना है इसमें कर लीजिए। मीडियन हाइट निकालना है आपको। क्वेश्चन नंबर 6 देख लेते हैं। Solve the following pairs of the equation by reducing then a pair of linear equation. तो लीनियर इक्वेशन आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, सामने आपके सामने वैल्यू दे दी है ten upon x plus y plus two upon x minus one equal to four, और सेकंड सीरीज में लिखा है fifteen upon x plus y minus five upon x minus one equal to minus two.
अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आता तो आप लोग परेशान बिल्कुल मत होइए। छः नंबर क्वेश्चन है ये, अगर नहीं कर पा रहे हो तो आपके लिए ऑप्शन दिया है तो देख लेते हैं। The sum of the reciprocals of the Rahman age in year, ठीक है, three years ago and five years from the now, one upon three. Find the present age. आप लोगों को वर्तमान आयु निकालनी है रहमान की, तो रहमान की क्या होगी वर्तमान आयु, ऊपर क्वेश्चन समझा दिया गया। The sum of two reciprocals of the Rahman age in year में दे दिया थ्री इयर्स एगो, पाँच years from now and one upon three, ठीक है, is one upon three. Find is present age निकाल लोगे। सिक्स मार्क्स क्वेश्चन है, दोनों में से कोई एक करना है। बी पार्ट में भी बिल्कुल इसी तरह से आप लोगों को दोनों में से कोई एक करना है, दोनों ही समझा देता हूं मैं। The angles of depression of the top and bottom of an eight metre, ठीक है, टॉप एंड बॉटम क्या दे दिया है, एट मीटर दे दिया है। Depression of the top and bottom eight metre. Tall building from the top of a multi storied building are thirty degree and forty five degree respectively, बिल्कुल इसी तरह के एंगल्स बनाते हैं। Find the height of the multi storied building and distance between two building, दोनों के बीच की दूरी और फाइंड द हाइट निकालना है आपको इस क्वेश्चन के अंतर्गत। सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन है, अच्छे से अटेम्प्ट कीजिएगा क्योंकि मैथ है, अगर आपने थोड़ी सी भी मिसप्रिंट या थोड़ी सी भी गलती कर दी तो आपका उत्तर निकलने वाला बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि स्टेप्स के मार्क्स दे दे हैं, मतलब दे दिए जाते हैं, तो कोशिश कीजिए जब स्टेप्स आप लोग सही कर रहे हो तो आंसर भी आप लोगों को सही लगभग आना चाहिए। अगला क्वेश्चन अगर आपको नहीं आता तो सेकंड ऑप्शन वाला क्वेश्चन मैं बता देता हूँ। फ्रॉम ए पॉइंट, एक पॉइंट पी है, ऑन द ग्राउंड से लेकर the angle of elevation of the top of a ten metre tall building, और जो एंगल है यहाँ पर थर्टी डिग्री का एंगल दिख रहा है, और एक झंडा, ए फ्लैग इज होस्टेड, फहराया जाता है at the top of the building, building के बिल्कुल ऊपर, and the angle of elevation, उसका जो एलिवेशन बनना होता है of the top of the flag staff from P, जो बिंदु पी है, जो पॉइंट पी है, वो है कितना एलिवेशन, 45 डिग्री, ठीक है। आप लोगों को फाइंड करना है लेंथ को ऑफ द फ्लैग स्टाफ की एंड द डिस्टेंस, मतलब दूरी बतानी है of the building from the point P, तो पी से उस बिल्डिंग की दूरी कितनी होगी। अगर आप लोग वैल्यू निकाल, वैल्यू लेना चाहें रूट थ्री की तो one point seven three two ही ले, इसके अलावा कुछ भी सिलेक्ट मत करें, कुछ भी मत लें अपने मन से, ये वैल्यू ही लेना है आप लोगों को। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर सिक्स जो लॉन्ग में था वो भी आप लोग अच्छे समझ गए होंगे। और ये पेपर आप लोग कितनी जल्दी कर सकते हैं इसको कोशिश कीजिए, क्योंकि पेपर तो मैंने बता ही दिया है, आंसर्स आप लोगों को सॉल्व करने हैं, टाइम पूरा आप लोगों को मिला है, सवा तीन घंटे का है। कोशिश कीजिए, स्टार्ट कीजिए करना, और जितनी जल्दी हो जाए तो बताइए कितने परसेंट आप लोगों ने हल कर लिया है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बिल्कुल बताइएगा।